हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संतोष कुमार और आप देख रहे हैं technical newscast Hindi channel. मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज हम एक uv, जिसका फुल फॉर्म है ultraviolet, इस ultraviolet का एक sterilizer, जिसको हम uv sterilizer स्टिक भी कहते हैं, जिसको हम uv sterilizer lamp भी कह सकते हैं, जिसको हम portable sterilizer भी कह सकते हैं। तो इसको हम bacteria वायरस जो होते हैं उसको ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो इसका एक Unboxing और ओवरव्यू देखते हैं। तो दोस्तों, ये रहा हमारा uv sterilizer यानी कि ultraviolet sterilizer का बॉक्स पैक। तो इस बॉक्स पैक के ऊपर एक नज़र डालते हैं। जैसे कि इस बॉक्स पैक के ऊपर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे इस डिवाइस का पिक्चर मेंशन किया गया है, ये है uv sterilizer स्टिक। उसके नीचे देखते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं uv sterilizer लिखा गया है। उसके नीचे लिखा गया है कि 100% ozone free and chemical free लिखा गया है। यहाँ पे for home, office and travel लिखा गया है। यहाँ पे portable and easy to use लिखा गया है। यहाँ पे सेफ्टी डिजाइन मेंशन किया गया है। अब बॉक्स के दूसरे तरफ देखते हैं तो यहाँ पे भी कुछ फीचर्स मेंशन किए गए लाइन वाइज, तो एक एक करके देखते हैं। तो यहाँ पे अनलॉक लिखा गया है, यहाँ पे ट्वाइस टर्न ऑन लिखा गया है, यहाँ पे वंस टर्न ऑफ लिखा गया है, यहाँ पे 90 डिग्री टर्न ऑफ ऑटोमेटिक लिखा गया है, यहाँ पे uv sterilization लिखा गया है, यहाँ पे 99.9% इफेक्टिव लिखा गया है, यहाँ पे 20 सेकेंड जस्ट नीड लिखा गया है। और यहाँ पे कुछ बार कोड, उसके नीचे सीरियल नंबर दिया गया है। यहाँ पे लिखा गया है कि portable intelligent UVC germicidal UV lamp लिखा गया है। तो अब बॉक्स के पीछे की तरफ देखते हैं तो नीचे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे देखिए uv sterilizer लिखा गया है। तो बॉक्स के दूसरे तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ultraviolet sterilizer लिखा गया है। यहाँ पे इस डिवाइस का मॉडल नंबर मेंशन किया गया है। यहाँ पे डीसी इनपुट लिखा गया है। यहाँ पे डायमेंशन भी मेंशन किया गया है। यहाँ पे मेड इन चाइना लिखा गया है और यहाँ पे sanitizer टाइम लिखा गया है ट्वेंटी टू वन एटी सेकेंड्स। और यहाँ पे पावर मेंशन किया गया है, ये है बैटरी का कैपेसिटी बारह सौ एम एच। और यहाँ पे uvc led लाइफ लिखा गया है ट्वेंटी फोर थाउजेंड मिनट। और यहाँ पे भी कुछ फीचर्स यहाँ पे मेंशन किए गए, तो इसको टर्न ऑन करके देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं आप 99.9% एफिशिएंट लिखा गया है और यहाँ पे नॉन टॉक्सिक लिखा गया है, यहाँ पे नॉन ओजोन लिखा गया है, यहाँ पे नो रेडिएशन लिखा गया है।
और यहाँ पे इसका एमआरपी मेंशन किया गया है five thousand four hundred ninety nine rupees, परंतु मैंने इसको two thousand nine hundred ninety nine rupees से अमेजोन से परचेज किया था। कभी-कभी इसका जो प्राइस होते हैं वो वेरी भी होते हैं। तो अब बॉक्स के पीछे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं इस sterilizer का पिक्चर यहाँ पे मेंशन किया गया है। ये है uv sterilizer स्टिक। उसके नीचे देखते हैं तो यहाँ पे any time anywhere UV sterilizer लिखा गया है और यहाँ पे hundred percent ozone free and chemical free लिखा गया है। Powered by 3 into UVC LED disinfects eliminates up to 99.9% germs, viruses, bacteria, no water और केमिकल नीडेड लिखा गया है। और यहाँ पे for home, office and travel लिखा गया है। और यहाँ पे made your life easier with a simple press and scan, apply directly to surface of sofa, bed, bath towel, mat, carpet, keyboard, mouse and more. यहाँ पे portable and easy to use लिखा गया है। Light weight and portable with battery inbuilt, easily to be stored in hand bag, backpack और लगेज। और यहाँ पे सेफ्टी डिजाइन लिखा गया है। With its inbuilt smart sensor shut down automatically when it is overturn during disinfection process. तो अब बॉक्स के ऊपर की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे uv sterilizer लिखा गया है। तो इस बॉक्स को अब ओपन करके देखते हैं। तो दोस्तों ये सारे हैं इस बॉक्स के कंटेंट। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये uv sterilizer और इसके साथ हमें मिल रही है एक बैटरी। ये है रिचार्जेबल बैटरी। इसका जो कैपेसिटी है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बारह सौ एम एच लिखा हुआ है। तो इसके साथ साथ हमें मिल रही है एक केबल, यूएसबी केबल। ये टाइप सी पोर्ट का केबल है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये टाइप ए का यूएसबी पोर्ट है। तो इसके साथ साथ हमें मिल रही है एक मैनुअल बुक। तो इस मैनुअल बुक में इस डिवाइस के बारे में सारे कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया गया है। तो आप चाहे तो इसको पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पे फ्रंट के साइड इंग्लिश में लिखा गया है, सेम थिंग बैक साइड में चाइनीज़ में लिखा गया है। तो इसको साइड में रखते हैं। तो अब इस डिवाइस को देखते हैं, sterilizer को देखते हैं। तो sterilizer बहुत लाइट वेट है, तो आप इसको एक हाथ से अच्छे तरह से पकड़ सकते हैं। देखिए कितना अच्छा ग्रिप मिल रहा है यहाँ पे। लाइट वेट भी है, बहुत लाइट वेट है, कॉम्पैक्ट है, portable है। आप इजीली इसको कहीं पे भी कैरी कर सकते हैं, आप अपने बैग में रख सकते हैं।
तो यहाँ पे जो देख पा रहे हैं आप सर्कुलर सा राउंड शेप सा, ये है टाइमर। यहाँ पे हम कितने सेकंड स्कैन किए हैं तो वो सेकंड वाइज हमें यहाँ पे पता चल जाता है। तो यहाँ पे जो बटन आप देख पा रहे हैं ये ऑन ऑफ बटन है। अगर आप इस बटन को दो बार प्रेस करेंगे तो आप इस डिवाइस को ऑन कर सकेंगे। अगर आप इस बटन को एक बार प्रेस करेंगे तो आप इस डिवाइस को ऑफ कर सकते हैं। तो इस बटन को ऑन करने से पहले आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक लॉक दिया गया है, चाहे आप इसको चाइल्ड लॉक भी कह सकते हैं। अगर इस लॉक को आप ऊपर की तरफ करेंगे तो वो अनलॉक है, नीचे की तरफ करेंगे तो वो लॉक है। तो इस डिवाइस को ऑन करने के लिए पहले आप इसको अनलॉक कर दीजिए, ऊपर की तरफ खींचिए, उसके बाद इस डिवाइस को ऑन कर सकते हैं। इस डिवाइस को ऑफ करने के लिए ये जो बटन है आप एक बार प्रेस कर देंगे तो ये डिवाइस ऑफ हो जाएगा। तो इस डिवाइस को पूरा का पूरा ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो लॉकिंग मैकेनिज्म दिया गया है उसको नीचे की तरफ खींच देना है, तो वो लॉक में चला जाता है, ये डिवाइस पूरा का पूरा ऑफ हो जाता है। तो इस डिवाइस के पीछे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः, छः एलईडी लाइट से ये ये यूवी लाइट्स भी आप कह सकते हैं, ये पावरफुल ultraviolet लाइट्स है ये। तो ये है बैटरी कंपार्टमेंट। यहाँ पे आपको जो बैटरी यहाँ पे दिया गया है रिचार्जेबल बैटरी, उसको आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसको डालने के लिए आप जस्ट इसको थोड़ा यहाँ पे पकड़ के स्लाइड कर दीजिए नीचे की तरफ, इसको ओपन कर सकते हैं इस कंपार्टमेंट को। तो इस यहाँ पे इस कैप में भी इस डिवाइस का मॉडल नंबर मेंशन किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मॉडल नंबर भी मेंशन किया गया है एस डी जीरो टू, ये है इस डिवाइस का मॉडल नंबर। और यहाँ पे बैटरी डालने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं प्लस एंड माइनस का चिन्ह दिया गया है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे प्लस ऊपर की तरफ प्लस है, नीचे की तरफ माइनस है। तो इस प्लस एंड माइनस के अनुसार ही आप यहाँ पे बैटरी डाल सकते हैं। तो ये जो बैटरी आपको दिया गया है ये रिचार्जेबल बैटरी है, तो यहाँ पे भी प्लस दिया गया है ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ माइनस दिया गया है। तो आप प्लस एंड माइनस के अनुसार यहाँ पे बैटरी डाल सकते हैं। तो ऐसे डाल के उसके बाद आप इसको, इस जो कैप है यहाँ पे इसको क्लोज कर सकते हैं। sterilizer के लेफ्ट साइड में आप देख पा रहे हैं एक यूएसबी टाइप सी पोर्ट दिया गया है। यहाँ पे आपका जो केबल यहाँ पे दिया गया है चार्जिंग के लिए, जो यूएसबी केबल, आप इसको यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस केबल का जो एंड है, जो टाइप सी का जो पोर्ट है, उसको आप यहाँ पे ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे कनेक्ट करके आप अपना जो पावर एडाप्टर है उसमें आप इसको फिक्स करके इसको चार्ज कर सकते हैं। तो अगर आप इसको फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं तो इस डिवाइस को आप फुल्ली चार्ज कर सकते हैं, उसके बाद ही आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे पावर अपने जो पावर एडाप्टर है वहाँ पे इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। तो कनेक्ट करने के तुरंत आप यहाँ पे देख पा रहे हैं एक रेड कलर सा जल रहा है, एक लाइट, मतलब ये बैटरी चार्जिंग हो रहा है अभी। ये चार्जिंग कंप्लीट होने के बाद ये जो लाइट है वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है।
तो ऐसे आप इसको चार्ज कर सकते हैं। तो अब इसको डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपसे एक इंपॉर्टेंट बात भी शेयर करना चाहता हूँ। तो इस डिवाइस में, इस sterilizer में जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो uv लाइट्स है, ये ultraviolet जो लाइट्स है, जब हम इसको स्विच ऑन करेंगे तो जो लाइट्स जलता हुआ आपको दिखाई देगा, वो लाइट्स को आप किसी व्यक्ति या खुद के आंखों के ऊपर, खुद के मुंह के ऊपर या किसी व्यक्ति के मुंह के ऊपर, उनके आंखों के ऊपर, उनके बॉडी के ऊपर, उनके स्किन के ऊपर या खुद के बॉडी या स्किन के ऊपर, ठीक उसी तरह किसी जानवर के मुँह के ऊपर, उनके आंखों के ऊपर, उनके बॉडी के ऊपर या उनके स्किन के ऊपर स्कैन करने के लिए ट्राई मत कीजिए। वैसे करेंगे तो आपको बहुत नुकसान पहुंच सकती है। ये जो लाइट्स होते हैं, uv लाइट्स, ultraviolet रेज जो होते हैं, वो बहुत पावरफुल भी होते हैं। तो उस लाइट से आप सिर्फ जो चीज़ें होते हैं, जो वस्तु होते हैं, उनके ऊपर भी आप इसको स्कैन करके यूज़ कर सकते हैं। उन जो चीज़ें या वस्तु के ऊपर जो वायरस, bacteria, कीटाणु, जर्म्स होते हैं, उसको ख़त्म करने के लिए ही आप इसको यूज़ कर सकते हैं, स्कैन करके उसको ख़त्म कर सकते हैं। तो ये बात आप हमेशा ध्यान रख लीजिए। तो इस डिवाइस को ऑन करके भी देखते हैं। ऑन करने से पहले जो हाथ है आपका, तो यहाँ पे जो देख पा रहे हैं इस लाइट के पास नहीं जाना चाहिए, ये उंगली यहाँ पे नीचे ही होना चाहिए। एक एज पे आप अच्छे तरह से इसे ग्रिप करके पकड़ सकते हैं, क्योंकि ये जो ultraviolet रेस है उस बॉडी के स्किन के ऊपर नहीं आना चाहिए, इसलिए आप उंगली को थोड़ा दूर पे रख लीजिए, ऐसे इसके पास मत लीजिए यहाँ पे। तो ऐसे आप पकड़ के ऐसे स्कैन कर सकते हैं। तो स्कैन करने से पहले जो लॉक किया गया है यहाँ पे, इस लॉक को अनलॉक कर लीजिए ऐसे। देखिए अनलॉक करेंगे तो यहाँ पे आपको टाइमर का जो लाइट है वहाँ पे जल जाएगी। उसके बाद आप ये जो ऑन ऑफ का जो बटन है उसको अगर दो बार प्रेस करेंगे तो ये मशीन चालू हो जाएगा। तो इस टाइमर में जो काउंट होता है वो 180 से शुरू होता है, 180 से 20 तक जाता है। तो इस टाइमर का जो काउंट है वो सेकंड के हिसाब से होता है। तो 180, उसके बाद 179, उसके बाद 178, 177, ऐसे नीचे वो नंबर जाता ही रहेगा। तो एक एक नंबर एक एक सेकंड के हिसाब से आप ले सकते हैं। अगर यहाँ पे 180 शो कर रहा है, उसके बाद 179 शो कर रहा है, तो आप वहाँ पे 1 सेकंड स्कैन किए होंगे। अगर आप 5 सेकंड का स्कैन करना चाहते हैं तो आप 175 पे अटक के वहाँ पे आप इस बटन को ऑफ कर सकते हैं। अगर आप 10 सेकंड स्कैन करना चाहते हैं तो 170 नंबर जब यहाँ पे डिस्प्ले होगा तब आप इस बटन को वहाँ पे ऑफ कर सकते हैं। वैसे आप काउंट कर सकते हैं, एक एक नंबर एक एक सेकंड के हिसाब से यहाँ पे आपको शो करेगा।
तो जब भी आप इस मशीन को चालू कर रहे हैं तो हमेशा आप इस मशीन को ऐसे जो लाइट्स होते हैं उसको नीचे के तरफ ही रख लीजिए, गलती से भी आप ऐसे मत कर लीजिए। इसमें हालांकि इसमें एक ग्रेविटी सेंसर का एक ऑप्शन है, अगर हम ऐसे कर लेंगे तो ये लाइट्स भी ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। फिर भी आप सतर्क के लिए हमेशा इस एलईडी का भाग है उसको नीचे के तरफ ही रख लीजिए, वो बात आप हमेशा ध्यान में रख लीजिए। तो ऐसे ही रख के आप इस मशीन को ऑन कर सकते हैं। अब इस डिवाइस को मैं चालू करने के लिए ये जो बटन है मैं इसको दो बार प्रेस करूंगा तो यहाँ पे स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं सेकेंड वाइज जो टाइमर है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए मैं दो बार प्रेस कर रहा हूँ यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये वायलेट वायलेट कलर सा एक लाइट जल रहा है, ये है यूवी लाइट, ultraviolet लाइट है वो। तो इस मशीन को आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैं एक एज से नीचे से ही उंगली से पकड़ लिया हूँ, पास में नहीं ले रहा हूँ उसको। मैं उंगली में जो हाथ यहाँ पे पकड़ लिया हूँ, देखिए बहुत एज नीचे के तरफ है, ये जो लाइट है उसके पास मेरा हाथ नहीं है, थोड़ा दूर में ही है, क्योंकि जो लाइट है वो स्किन के ऊपर नहीं आना चाहिए या मुंह के ऊपर भी नहीं आना चाहिए। ऐसे प्रोसेस करते वक्त अगर आप चश्मा भी पहनेंगे तो बहुत अच्छा होगा। तो ऐसे आप ऐसे स्कैन कर सकते हैं किसी चीज़ के ऊपर, अगर आप डाउट है कि उस चीज़ के में वायरस या bacteria, कीटाणु, जर्म जो भी है वो आप ऐसे ख़त्म कर सकते हैं स्कैन करके। अगर आप चाह रहे हैं पाँच सेकेंड, दस सेकेंड या पंद्रह सेकेंड, बीस सेकेंड, वैसे भी आप कर सकते हैं। जो काउंट है आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक एक डिजिट यहाँ पे पीछे आ रहा है, एक एक डिजिट वो आपको एक एक सेकंड के हिसाब से आप काउंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो डिजिट्स होते हैं वो 180 से शुरू होके 20 तक जाते हैं। तो ऐसे आप किसी चीज़ के ऊपर ऐसे स्कैन कर सकते हैं। तो आप हमेशा यहाँ पे एक बात ध्यान रख लीजिए, जो यूवी लाइट्स जल रहे हैं नीचे के तरफ, उस डिवाइस को आप नीचे के तरफ ही दिखाइए। उस स्कैन करते वक्त आप कभी भी उसको टर्न करके ऊपर के तरफ मत घुमाइए। तो आप ऐसे ही किसी चीज़ के ऊपर स्कैन कर सकते हैं। ऐसे कितना सेकंड्स आप करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा। तो ऐसे आप स्कैन कर सकते हैं। तो जब आप इस sterilizer से स्कैन कर रहे हैं तो उस चीज़ या वस्तु के ऊपर जब आप स्कैन कर रहे हैं तो उस वस्तु के ऊपर से 10 सेंटीमीटर दूरी से आप स्कैन कर सकते हैं।
तो उसके बाद जब आप ऑफ़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो बटन दिया गया है, ये बटन, ये जो ऑन ऑफ बटन है, एक बार प्रेस कर लेंगे तो आप इस मशीन को ऑफ़ कर सकते हैं। ऑफ़ करते वक्त आप ऐसे ऐसे डिवाइस को, ये जो sterilizer को नीचे के तरफ ही रख के ऐसे प्रेस कर देंगे। तो प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे देखिए ये डिवाइस ऑफ हो चुका है। sterilizer को हम वायरस, bacteria, कीटाणु, जर्म्स को ख़त्म करने के लिए स्कैन करके इस्तेमाल करते हैं। तो sterilizer को आप घर में यूज़ कर सकते हैं, बाहर यूज़ कर सकते हैं, travel करते वक्त भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल वाइज, कुछ उदाहरण के तौर से मैं कुछ चीज़ों या वस्तुओं के ऊपर स्कैन करके भी आपको एक लाइव डेमो भी दिखा रहा हूँ, आप वो देख सकते हैं। तो आप ऐसे कुछ ग्रॉसरी पैकेट के ऊपर भी स्कैन कर सकते हैं, कोरियर पैकेट के ऊपर भी स्कैन कर सकते हैं, shirts, pants, clothes, towels, kerchief के ऊपर भी स्कैन कर सकते हैं, स्टोरेज कंटेंट के ऊपर स्कैन कर सकते हैं, वाटर बॉटल के ऊपर भी स्कैन कर सकते हैं, आपकी जो पर्स है, वॉलेट है, उसके ऊपर भी आप स्कैन कर सकते हैं, चाबी, ताला उसके ऊपर भी आप स्कैन कर सकते हैं, कैलकुलेटर, वॉच, रिमोट कंट्रोल, चश्मा, pen, notebook, torch light, mask, mobile phone, currency notes और उस कॉइन्स, सीजर्स, ऐसे कुछ भी हो चीज़ों उनके ऊपर आप स्कैन कर सकते हैं। आप चाहे तो laptop के ऊपर, mouse के ऊपर भी स्कैन कर सकते हैं। आप चाहे तो जो लगेजेस होते हैं, जो बैग्स, ट्रॉली बैग्स, अम्ब्रेला, उसके ऊपर भी स्कैन कर सकते हैं। आप जो डोर से होते हैं, डोर हैंडल, वहाँ पे भी इसको स्कैन करके यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक ultraviolet sterilizer स्टिक का Unboxing और उसका ओवरव्यू। अगर आप इस प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हैं तो वो परचेज लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है वहाँ पे प्रेस कर दीजिए, पास में जो घंटी बटन है, बेल आइकन है, उसे भी दबा दीजिए, ताकि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर आप कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो।